Hi friends, welcome to my channel weekend Tadka by Isha Bakshi. Friends, आज Weekend Tadka आप सबके लिए लेकर आया है Rasmalai Cake. फ्रेंड्स, केक तो सभी बनाते हैं, तो इस बार हम बनाएंगे कुछ स्पेशल केक, वो भी Rasmalai से भरा हुआ केक। तो आप सबको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो please like, share and subscribe my channel friends. तो सबसे पहले हम बनाएंगे Rasmalai फ्रेंड्स, क्योंकि हमें Rasmalai बनाकर ठंडी भी करनी है। तो Rasmalai बनाने के लिए मैंने इसमें फोर कप मिल्क लिया है, हाफ कप शुगर ली है, वन थर्ड कप मैंने इसमें मिल्क पाउडर लिया है, साथ ही में मैंने इसमें तीन इलायची ली है फ्रेंड्स। तो अब हम एक पैन लेंगे जिसमें हम थोड़ा सा पानी डाल लेंगे, उसके बाद हम डालेंगे मिल्क। तो हमने इसमें दूध डाल दिया है। जैसे ही दूध में उबाला आ जाएगा तो हम इसमें इलायची डालेंगे। तो ये मैंने तीन इलायची अच्छे से पीस के निकाल ली है और अब हम इसमें वो इलायची भी डालेंगे। तो हमने इसमें इलायची डाल ली है। इलायची की जो बाहर की स्किन है उसको हमने उतार दिया था, सिर्फ अंदर की सीड्स डाली हैं। और इलायची डालने के बाद हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर फ्रेंड्स। और इलायची और मिल्क पाउडर हम जैसे ही दूध में एक अच्छा सा उबाला आ जाएगा उसके बाद ही डालेंगे। और उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे मीडियम गैस फ्लेम पर ही। और फिर हम इसमें डालेंगे हाफ कप शुगर। तो आप इसमें मीठा तेज़ या कम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो हम Rasmalai बना रहे हैं तो Rasmalai में थोड़ा मीठा अच्छा हो तभी Rasmalai का मज़ा आता है, तो इसलिए मैंने इसमें मीठा भी अच्छा डाला है। और साथ में अब मैं इसमें डाल रही हूँ फूड कलर फ्रेंड्स। तो आप इसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास कलर नहीं है तो आप इसमें केसर भी डाल सकते हैं। तो अच्छे से हम मिक्सअप कर लेंगे और हमारी Rasmalai बिल्कुल रेडी हो गई है। तो अब हम लास्ट में इसमें डालेंगे फोर स्पून फ्रेश क्रीम। जो दूध के ऊपर क्रीम आ जाती है ना, मलाई आ जाती है, वो हमने इसमें फोर स्पून मलाई डाल दी है अच्छी, और इसे अच्छे से मिक्सअप कर दिया है। और जैसे कि आप सब देख रहे हैं दूध हमारा काफ़ी रिड्यूस हो चुका है। तो हम मलाई को तभी डालेंगे जब रिड्यू जो दूध है वो रिड्यूस हो जाएगा। और उसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और अच्छे से दो तीन उबाले दिलाने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे फ्रेंड्स। क्योंकि जब Rasmalai बनती है तो जब हम इसको ऑफ़ कर देते हैं तो वो थोड़ी थिक हो जाती है।
तो हमारी Rasmalai एकदम रेडी है और अच्छे से ये रिड्यूस भी हो चुकी है। जितना हमने दूध डाला था बिल्कुल वन फोर्थ हो गया है। तो अब हम इसको बंद कर देंगे और एक स्मॉल बॉल में डालकर रेडी करके रखेंगे। और जैसे कि आप सब देख सकते हैं, इसकी थिकनेस अभी हो स्टार्ट हो गई है। तो थोड़ी देर के बाद ये और थिक हो जाएगी। तो अब हम बनाएंगे केक फ्रेंड्स। केक बनाने के लिए मैंने वन कप मैदा लिया है, वन बॉल मैंने कर्ड ली है, वन स्पून मैंने बेकिंग पाउडर, हाफ स्पून मैंने बेकिंग सोडा लिया है, वन बॉल शुगर पाउडर, साथ में मैंने वन बॉल Rasmalai ली है और साथ ही में मैंने वन हाफ कप मैंने ऑयल लिया है फ्रेंड्स, और थोड़ा सा मैं दूध भी लूँगी। तो साथ सबसे पहले हम एक बॉल लेंगे जिसमें हम डालेंगे कर्ड। कर्ड डालने के बाद हम इसमें डालेंगे ऑयल। आप इसमें रिफाइंड या ऑलिव ऑयल कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और फिर हम इसमें डालेंगे मैदा फ्रेंड्स। मैदा हम टू पार्ट्स में करके डालेंगे। एक बार मिक्सअप करने के बाद फिर हम दोबारा मैदा डालेंगे, वही वन कप। अच्छे से हम मिक्सअप कर लेंगे। और अब हम इसमें डाल रहे हैं शुगर पाउडर। शुगर पाउडर डालने के बाद हम इसमें डालेंगे Rasmalai, जो हमने बनाकर रेडी करके रखी थी, वही वन बॉल हमने इसमें केक में भी डाल दी है। साथ में मैंने डाला है सबसे पहले half spoon baking soda, one spoon baking powder, और ये सब चीज़ें डालने के बाद अच्छे से मिक्सअप कर लेंगे। और अगर आपको लगे कि अभी थोड़ा सा और कुछ डालना बनता है तो हम थोड़ा सा दूध डाल देंगे फ्रेंड्स। और दूध डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्सअप कर देंगे। हमारा जो बैटर है बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, अदरवाइज़ हमारा केक टूट जाएगा। तो ये देखिए, हमारे केक की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। जो हमारे बैटर है बिल्कुल परफेक्ट बन चुका है, बिल्कुल रेडी हो चुका है। और कम से कम टेन मिनट्स तक हम इसको ऐसे ही मिक्सअप कर लेंगे। फिर हम एक टिन लेंगे, केक टिन, जिसमें हमने ऑयल लगा दिया है अच्छे से, और फिर हम केक का बैटर टिन में शिफ्ट कर लेंगे।
आप इस केक को माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं, ओवन पर भी बना सकते हैं और गैस पर भी बना सकते हैं। मैं ये केक बनाऊंगी माइक्रोवेव में। 180 डिग्री सेल्सियस पर मैं इसको 40 मिनट्स के लिए रखूँगी, पर लेकिन जब आप बनाएं तो आप 35 मिनट्स पर अपने माइक्रोवेव को बंद कर दें फ्रेंड्स, क्योंकि 30 टू 35 मिनट्स तक ये केक बिल्कुल रेडी हो जाता है। और हमारा केक बिल्कुल रेडी हो गया है। टिन को हमने माइक्रोवेव से बाहर निकाल लिया है और हम टूथपिक की हेल्प से देख रहे हैं डालकर कि ये केक बन गया है, कच्चा तो नहीं है। तो केक हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। हमने इसे प्लेट में रख लिया है एक, और अब हम इसमें फॉक की हेल्प से होल कर देंगे फ्रेंड्स, ताकि जो हम इसके ऊपर Rasmalai डालें वो हमारे केक के बिल्कुल सेंटर तक जा सके और हर बाइट पर हमें Rasmalai का भी टेस्ट साथ में आए फ्रेंड्स। तो सारे होल्स हो गए हैं केक पर और Rasmalai भी हमने ठंडी होने के लिए रख दी थी फ्रिज में। इतनी देर हमारा केक बन रहा था, तो अब हमने फ्रिज से बाहर निकाल ली है और Rasmalai को हम केक के ऊपर डालेंगे। एक बार अच्छे से हम डाल कर रख देंगे तो जो हमारी ऊपर जितनी हमने Rasmalai डाली है वो बिल्कुल केक सोक कर लेगा अंदर तक। फिर उसके बाद हम और Rasmalai डालेंगे इसमें। अच्छे से हमें Rasmalai डालनी है ताकि हमारा जो केक है वो प्रॉपरली कवर हो जाए। ये बहुत ही स्पेशल केक है और हर कोई इसे ईज़िली अपने घर पर बना सकता है। और ये देख रहे हैं कि सारी Rasmalai केक ने सोक कर ली थी और फिर हमने इसके ऊपर और अच्छे से Rasmalai डाल दी है। बिल्कुल बहुत ही देखकर ही मुंह में पानी आ जाता है। तो आप सब ये रेसिपी ज़रूर बनाना अपने घर पर और अपने व्यूज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करना फ्रेंड्स। और अब हम इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे क्योंकि हर Dessert ड्राई फ्रूट्स के बिना अधूरा है। तो साथ में हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। आप कोई से भी ड्राई फ्रूट्स यूज़ कर सकते हैं जो आपको पसंद हो फ्रेंड्स। और वन आवर के लिए आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं ठंडा होने के लिए और उसके बाद आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो आप सब देख रहे हैं कि हमारा Rasmalai Cake बिल्कुल परफेक्टली रेडी हो चुका है, कितना अच्छा कलर भी आया है। और फिर देर किस बात की है फ्रेंड्स, तो जल्दी से सर्विंग बॉल में हम इसको सर्व करेंगे। ये देखिए कितना स्पॉन्ज सॉफ्ट केक बना है और ईज़िली कट हो रहा है। और अब हम इसको सर्व करेंगे फ्रेंड्स अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ। तो आप सब भी ज़रूर बनाना और अपने व्यूज़ मेरे साथ ज़रूर शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्रेंड्स।